नमस्ते, मैं doctor Zuber Khan, assistant professor geography, government college Bundi, आपका स्वागत करता हूं B.A Part प्रथम वर्ष भूगोल की कक्षा में। इस कक्षा में हम भूगोल के द्वितीय प्रश्न पत्र पर्यावरण भूगोल का अध्ययन करते हैं। आज घरों में अनेक ऐसे साधनों का प्रयोग होता है जो असहनीय शोर उत्पन्न करते हैं। इनमें घरेलू आटा चक्की, washing machine, mixer grinder, सिलाई machine, water pump, cooler, air conditioner, cleaner आदि ऐसे उपकरण हैं जो शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होते हैं। हाँ, ये कहा जा सकता है ये अन्य जो शोर प्रदूषण के कारक हैं, जैसे उद्योगों में चलने वाली मशीनें या खनन कार्य में प्रयुक्त होने वाले उपकरण, उनकी तुलना में इनसे उत्पन्न होने वाली ध्वनियाँ इतनी ज़्यादा तीव्रता वाली नहीं होती, पर जो ध्वनियाँ ये उत्पन्न करते हैं, चाहे क्षणिक समय के लिए ही उत्पन्न करें, पर ये शोर प्रदूषण के लिए किसी ना किसी सीमा तक उत्तरदायी अवश्य होते हैं। रक्षा उपकरण, युद्ध, युद्धाभ्यास, आतंकवादी गतिविधियों में प्रयुक्त होने वाले विभिन्न हथियार जैसे rifle, machine gun, mortar, rocket launcher, तोप, टैंक, प्रक्षेपास्त्र आदि बड़े पैमाने पर शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होते हैं। कई बार के रक्षा उपकरण जिसे हम जानते हैं युद्ध के अंदर जिनका प्रयोग किया जाता है, जिन्हें हम हथियार कह सकते हैं, हथियारों के द्वारा भी शोर प्रदूषण होता है। जब कभी बंदूक चलाई जाती है, राइफल से उत्पन्न होने वाली ध्वनि, मशीन गन से उत्पन्न होने वाली ध्वनि, मोर्टार से उत्पन्न होने वाली ध्वनि, टैंक और तोपों से उत्पन्न होने वाली ध्वनि, ये ऐसे हथियार हैं जो अपने आसपास के क्षेत्रों में और जहां ये चलते हैं वहां पर भी शोर प्रदूषण करते हैं। ज़रूरी नहीं कि केवल युद्ध के समय ही शोर प्रदूषण हो, कई बार हमारे रक्षा क्षेत्रों के अंदर लगातार हमारी सेनाएं युद्ध के लिए अभ्यास करती रहती हैं, तब इन उपकरणों का बहुतायत में प्रयोग किया जाता है, जिससे संपूर्ण क्षेत्र में या वहाँ के आसपास के क्षेत्र के लोगों को शोर प्रदूषण का कारण बनती हैं। परमाणु विस्फोट से होने वाले धमाके निकटवर्ती क्षेत्र में कंपन उत्पन्न करते हैं। जब कभी भी परमाणु विस्फोट किया जाता है तो परमाणु विस्फोट अपने आप में एक बहुत ही घातक, विनाशकारी और हानिकारक विस्फोट होता है, जिससे उत्पन्न होने वाले कंपन बहुत ही बड़ी मात्रा में और विस्तृत और वृहत क्षेत्र के अंदर शोर प्रदूषण का कारण बनते हैं। निसंदेह परमाणु विस्फोट से विभिन्न प्रकार के अनेक प्रदूषण भी उत्पन्न होते हैं। बम विस्फोट तथा बारूदी सुरंगों के फटने से भी शोर प्रदूषण होता है।
इसके अलावा रक्षा अनुसंधान में संलग्न संस्थानों द्वारा भी हथियारों के परीक्षण किए जाते हैं। अब रक्षा अनुसंधान ऐसे संस्थान होते हैं जहां पे विभिन्न प्रकार के हथियारों का निर्माण किया जाता है। अलग-अलग प्रकार के आधुनिक हथियारों के निर्माण के लिए वहां शोध कार्य और अनुसंधान किए जाते हैं। पर जब हथियार बनाए जाते हैं तो उनका प्रयोग करने के लिए, उनकी मारक क्षमता जांचने के लिए, उनकी क्रियाशीलता जांचने के लिए उनका वहां पर प्रयोग किया जाता है और प्रायोगिक रूप से देखा जाता है। तो ऐसे क्षेत्र के अंदर, अनुसंधानों के अंदर, इन संस्थानों के अंदर हथियारों के प्रयोग से जो ध्वनियां उत्पन्न होती हैं वो शोर प्रदूषण का कारण बनती हैं। शांतिपूर्ण अवसरों पर भी हथियारों का प्रयोग किया जाता है, जैसे सम्मान स्वरूप तोपों की सलामी देना। जरूरी नहीं है कि तोपों का प्रयोग केवल और केवल युद्ध के समय किया जाए। कई बार शांतिपूर्ण समय में सम्मान स्वरूप भी तोपों की सलामी दी जाती है और तोपों से उत्पन्न उच्च तीव्रता की ध्वनियां शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होती हैं। अगला जो शोर प्रदूषण का कारण है, जो मानव जनित कारण है, उसमें है आतिशबाजी। आतिशबाजी से आप सब अच्छी तरह भली भांति परिचित हैं। पटाखों का फोड़ना, पटाखों का प्रयोग हम आतिशबाजी के अंतर्गत करते हैं। विभिन्न अवसरों पर की जाने वाली आतिशबाजी से भी शोर प्रदूषण होता है। हमारे देश में विभिन्न त्योहारों पर, वैवाहिक उत्सवों पर, मैच या चुनाव जीतने पर आतिशबाजी करना आम बात है। अपनी खुशी को जाहिर करने के लिए हम क्या करते हैं, आतिशबाजी करते हैं। हम विभिन्न प्रकार के पटाखों का प्रयोग करते हैं, उच्च तीव्रता वाले बमों का प्रयोग करते हैं, जो निसंदेह शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी कारकों के अंदर सम्मिलित किए जाते हैं। इनसे शोर तथा वायु प्रदूषण दोनों ही होता है। अब पटाखों से एक ओर तो शोर प्रदूषण होता है, दूसरी ओर जब पटाखे और ये बम चलते हैं तो इनसे विभिन्न प्रकार की गैसें व अन्य धूलिकण वायुमंडल में फैलते हैं और वायु प्रदूषण को भी जन्म देते हैं। सामाजिक व धार्मिक कार्य, अगला जो कारण है शोर प्रदूषण का, उसके अंतर्गत हम देखते हैं सामाजिक व धार्मिक कार्यों के द्वारा भी शोर प्रदूषण होता है। इसके अंतर्गत अनेक सामाजिक व धार्मिक कार्यों से शोर प्रदूषण होता है। धार्मिक व पूजा स्थलों पर लगे उच्च क्षमता वाले ध्वनि विस्तारक यंत्रों से काफी शोर होता है। आजकल हमने देखा है कई प्रकार के धार्मिक स्थल हैं, पूजा स्थल हैं, वहां पे उच्च क्षमता वाले ध्वनि विस्तारक यंत्र अर्थात लाउड स्पीकर का प्रयोग किया जाता है। वहां पर लगातार भजन और कव्वालियां चलती रहती हैं, या वहां पर जो हमारे धर्म प्रचारक बैठे रहते हैं वो प्रवचन देते रहते हैं, जिससे लगातार उच्च तीव्रता की ध्वनियां उत्पन्न होती हैं और ये उच्च तीव्रता की ध्वनियां शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी बनती हैं।
विभिन्न धार्मिक आयोजनों जैसे कथा, कीर्तन, जुलूस आदि में एकत्रित विशाल जनसमूह तथा ध्वनि विस्तारक यंत्रों से अत्यधिक शोर प्रदूषण होता है। अब हम देखते हैं वर्तमान समय में विभिन्न प्रकार के धार्मिक आयोजनों का को किया जाता है, जिसमें कथा है, कीर्तन है या जो मार्च निकाला जाता है जुलूस के रूप में, उसमें लाउड स्पीकर का या डीजे का बहुतायत में प्रयोग किया जा रहा है और ये उच्च तीव्रता के इसके अंदर संगीत बजाया जाता है, इसमें भजन कीर्तन किए जाते हैं, जिससे कि उच्च तीव्रता की ध्वनियाँ निकलकर शोर प्रदूषण का कारण बनती हैं। इसी प्रकार विभिन्न सामाजिक अवसरों जैसे विवाह, जन्मोत्सव, सामाजिक सम्मेलन आदि में बैंड बाजों व ध्वनि विस्तारक यंत्रों का प्रयोग अवांछित शोर उत्पन्न करता है। वर्तमान समय में हम देखते हैं हमारे यहाँ पे जितने भी सामाजिक कार्य होते हैं, हर्षोल्लास के कार्य होते हैं, उनके अंतर्गत हम ध्वनि विस्तारक यंत्र अर्थात लाउड स्पीकर का प्रयोग करते हैं, बैंड बाजों का प्रयोग करते हैं और इनसे उत्पन्न होने वाली उच्च तीव्रता की ध्वनियाँ लगातार शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होती हैं और क्षेत्र विशेष के अंदर ये शोर प्रदूषण फैलाती हैं। गरबा, गणेश उत्सव आदि धार्मिक आयोजनों के समय शोर की मात्रा 80 से 120 डेसिबल तक पहुँच जाती है। हम देखते हैं दिवाली के पहले जब गरबा उत्सव, गणेश उत्सव, इसके अंदर कई प्रकार के ध्वनि विस्तारक यंत्रों का प्रयोग किया जाता है और जब इस प्रकार के आयोजन किए जाते हैं, क्योंकि ये वृहत स्तर पे होते हैं, किसी पूरे एक शहर के अंदर, पूरे महानगर के अंदर, अलग-अलग क्षेत्रों के अंदर इस प्रकार के आयोजनों को किया जाता है, जहां पर लाउड स्पीकरों का लगातार प्रयोग बढ़ता जा रहा है, जिनसे उच्च तीव्रता की ध्वनियाँ विस्तारित होती हैं और ये उच्च तीव्रता की ध्वनियाँ शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होती हैं। बंद, धरना, हड़ताल, चुनाव प्रचार आदि राजनीतिक गतिविधियों से भी शोर प्रदूषण होता है। दूसरी ओर हम देखते हैं कई बार आप देखते हैं किसी निर्णय के विरुद्ध, सरकार के निर्णय के विरुद्ध या अन्य निर्णयों के विरुद्ध जब बंद का आयोजन किया जाता है तो उसके अंदर भी लाउड स्पीकर का प्रयोग कर कर जनता को एक ओर से उद्बोधन प्रदान किया जाता है, तब भी शोर प्रदूषण होता है। कहीं धरना दिया जाता है वहाँ भी लाउड स्पीकर का प्रयोग होता है। हड़ताल और चुनाव प्रचार के अंदर भी लाउड स्पीकर का वृहत मात्रा में प्रयोग किया जाता है, जो कि शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होते हैं। अगला जो कारण है शोर प्रदूषण का वो है निर्माण कार्य। विभिन्न निर्माण कार्यों से भी शोर प्रदूषण उत्पन्न होता है। कैसे उत्पन्न होता है? बहुमंजिला भवनों के निर्माण, सड़क निर्माण, बांध निर्माण, पुल निर्माण आदि स्थलों पर प्रयुक्त होने वाली विभिन्न मशीनों से निकटवर्ती क्षेत्रों में शोर प्रदूषण होता है। अब कई बार हम मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स को देखते हैं तो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग को बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के यंत्रों का प्रयोग किया जाता है। वहाँ पे विभिन्न प्रकार के उपकरण आते हैं, वो जब चलते हैं तो समीपवर्ती क्षेत्रों के अंदर शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होते हैं। सड़क निर्माण के अंदर, सड़क निर्माण के अंदर भूमि को समतल करने, वहाँ से बड़े पत्थरों को हटाने में विस्फोटकों का प्रयोग किया जाता है, एक्सकेवेटर्स का प्रयोग किया जाता है, विभिन्न प्रकार के अन्य यंत्रों का प्रयोग किया जाता है जो शोर प्रदूषण के लिए जिम्मेदार होते हैं। इसी प्रकार से बांध निर्माण और पुल निर्माण के अंदर भी प्रयुक्त होने वाली मशीनें व यंत्रों से जो ध्वनियां उत्पन्न होती हैं वो शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होती हैं। निर्माण तथा पुनर्निर्माण कार्यों में विस्फोटकों का भी प्रयोग किया जाता है जो शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होते हैं। दुर्घटनाएं, अन्य जो कारण हैं शोर प्रदूषण के उनके अंदर हम सम्मिलित करते हैं दुर्घटनाओं को। आए दिन होने वाली विभिन्न प्रकार की दुर्घटनाओं से भी शोर प्रदूषण होता है। हम देखते हैं कि आए दिन जो एक्सीडेंट हो जाते हैं, कभी कई प्रकार की दुर्घटनाएं हो जाती हैं, आग लग जाती है, तो कई जगह विस्फोट हो जाते हैं, सिलेंडर का विस्फोट हो जाता है, विभिन्न प्रकार के विस्फोटों से जो ध्वनियाँ उत्पन्न होती हैं वो शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होती हैं। इनमें से प्रमुख निम्न हैं। इनमें गैस सिलेंडर का फटना, ज्वलनशील रसायनों को ले जाने वाले वाहनों तथा गोदामों में आग लगना, उद्योगों में बॉयलर का फटना, आतिशबाजी की दुकानों व गोदामों में शॉर्ट सर्किट से आग लगना, विस्फोटक पदार्थों की मैगजीन में आग लगना आदि घटनाएं प्रमुख हैं। ये वो सभी दुर्घटनाएं हैं जो शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होती हैं। जैसे गैस सिलेंडर का फटना एक विस्फोट होता है अपने समीपवर्ती क्षेत्र में और जहां कहीं भी विस्फोट होता है वहां पर भयंकर हानि पहुंचाता है, उस ग्रह को, उस भवन को भी ये नुकसान पहुंचाता है। ज्वलनशील रसायनों को ले जाने वाले टैंकरों में आग लगना, गोदामों में आग लगना, आतिशबाजी की दुकानों में आग लगना, इन सब में जो विस्फोटक घटनाएं होती हैं वो निसंदेह शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होती हैं और न केवल शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होती हैं अपितु अन्य प्रकार के प्रदूषण के लिए भी ये घटनाएं उत्तरदायी होती हैं। अन्य कारण, अन्य कारणों के अंदर हम निम्नलिखित कारणों को देख सकते हैं। उपयुक्त कारणों के अलावा जो ऐसी घटनाएं हैं जो शोर के लिए उत्तरदायी होती हैं, शोर प्रदूषण फैलाती हैं, उनको हम अन्य कारणों के अंदर सम्मिलित करते हैं। उपयुक्त के अलावा कुछ अन्य गतिविधियों से भी काफ़ी शोर होता है। बड़े कार्यालय भवनों में, ऑटोमोबाइल्स के सर्विस सेंटर पर तथा सार्वजनिक स्थलों पर उत्पन्न होने वाला शोर भी हानिकारक होता है। जैसे बड़े कार्यालय भवन होते हैं वहाँ पर भी लगातार विभिन्न लोगों के इकट्ठा होने, मशीनों के इकट्ठा होने, युक्तियों यंत्रों के इकट्ठा होने से होता है। कई प्रकार के ऑटोमोबाइल जो गाड़ियाँ होती हैं, मोटर गाड़ियाँ होती हैं, कारें होती हैं, टू व्हीलर्स होते हैं, इनके जो सर्विस सेंटर होते हैं वहाँ पर भी शोर प्रदूषण लगातार उत्पन्न होता है। सार्वजनिक स्थलों पर भी शोर प्रदूषण फैलता रहता है, वहाँ भी विभिन्न तीव्रता की ध्वनियाँ उत्पन्न होती हैं जो कि शोर प्रदूषण के लिए उत्तरदायी होती हैं।
बहुमंजिला भवनों में अनेक गतिविधियों के संकेंद्रण के कारण महानगरों में शोर प्रदूषण बढ़ रहा है। वर्तमान समय में ऐसा देखा गया है कि जो महानगरीय क्षेत्र हैं वहाँ पर कम क्षेत्र के अंदर कम क्षेत्रफल में अधिक जनसंख्या निवास करती है, इसलिए वहाँ पर उस जनसंख्या को बसाने के लिए बहुमंजिला भवनों का निर्माण किया जाता है। जब बहुमंजिला भवन होते हैं, एक छोटे क्षेत्र के अंदर बड़ी जनसंख्या निवास करती है, तो हर एक भवन के अंदर, हर एक मंजिल के अंदर अलग-अलग प्रकार की गतिविधियों का संकेंद्रण होता है और एक क्षेत्र विशेष में विभिन्न प्रकार की गतिविधियों के संकेंद्रण होने से वहाँ पर शोर प्रदूषण बढ़ जाता है। तो महानगरों में इस प्रकार की गतिविधियाँ अधिक संपादित होती हैं, तो महानगरों में बहुमंजिला भवनों के अंदर विभिन्न गतिविधियों के संकेंद्रण से शोर प्रदूषण को बढ़ा हुआ पाया गया है। स्थान का अधिकतम उपयोग करने के लिए इन भवनों में विभाजक दीवारें भी बहुत पतली होती हैं, जिससे ध्वनि प्रवाह अधिक अवरोध उत्पन्न नहीं हो पाता। अब हम देखते हैं जब बहुमंजिला इमारतें बनाई जाती हैं तो उसमें अलग-अलग जो बिल्डिंग्स होती हैं, अलग-अलग जो भवन के पार्टीशन की वाल होती हैं, उनको अलग करने वाली विभाजक दीवार जिसे कहते हैं, वो भी इतनी पतली होती है कि उसके अंदर से ध्वनि एक, एक ओर से दूसरी ओर चली जाती है, जिससे कि वहाँ पर शोर प्रदूषण और भी अधिक बढ़ जाता है। शोर प्रदूषण के दुष्प्रभाव, अब हम देखते हैं कि वर्तमान समय में शोर प्रदूषण से क्या-क्या दुष्प्रभाव हो रहे हैं, उसके दुष्प्रभावों के बारे में बात करते हैं। शोर प्रदूषण का दुष्प्रभाव निर्जीव तथा सजीव दोनों पर पड़ता है। ऐसा नहीं है कि शोर प्रदूषण का प्रभाव केवल सजीवों पर पड़े या जीवों पर पड़े, निर्जीवों पर भी इसका प्रभाव पड़ता है। देखते हैं क्या प्रभाव पड़ते हैं। हमारे परिवेश में होने वाले अनावश्यक शोर से मनुष्य, पशु पक्षी, भवन इत्यादि पर हानिकारक प्रभाव पड़ते हैं। अभी तक हम जब प्रदूषणों की बात कर रहे थे तो हम ये देखते थे मानव पर दुष्प्रभाव, जीव जंतुओं पर दुष्प्रभाव, पर यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि शोर प्रदूषण के कारण निर्जीवों पर भी दुष्प्रभाव पड़ते हैं, भवनों पर भी दुष्प्रभाव पड़ते हैं। अत्यधिक उच्च तीव्रता वाले वायुयान के गुजरने से कई बार हमारे भवनों के कांच के शीशे टूट जाते हैं। कई बार बड़े विस्फोट होते हैं, बहुत ही तीव्रता वाले विस्फोट होते हैं, परमाणु बम का विस्फोट है या अन्य किसी बम का विस्फोट है तो भवनों में दरारें पड़ जाती हैं। ये सब घटनाएँ शोर प्रदूषण के कारण उससे इतनी अधिक तीव्रता की ध्वनि उत्पन्न होती है कि वो इन्हें नुकसान पहुंचाती है। शोर प्रदूषण के प्रमुख दुष्प्रभाव निम्न प्रकार हैं। पहला है मानव पर दुष्प्रभाव। जब हम शोर प्रदूषण के दुष्प्रभावों का अध्ययन करते हैं तो इसको हमने जब अलग-अलग वर्गों में बांटा है तो इसके अंदर पहला जो वर्ग हमने वर्गीकृत किया है वो है मानव पर शोर प्रदूषण के क्या दुष्प्रभाव पड़ते हैं। शोर प्रदूषण का सर्वाधिक दुष्प्रभाव मानव पर ही पड़ता है। अब देखिए, शोर प्रदूषण का सबसे ज्यादा दुष्प्रभाव मानव पर पड़ रहा है और शोर प्रदूषण के लिए जो उत्तरदायी कारक है उनमें, उनमें भी मानवीय कारक सबसे ज्यादा उत्तरदायी हैं।
यद्यपि प्रत्येक व्यक्ति की शोर सहन करने की क्षमता में कुछ भिन्नता होती है, किंतु कम या अधिक रूप से इसमें भी प्रभावित होते हैं। अब क्या होता है, कई बार अलग-अलग प्रकार के व्यक्ति होते हैं, हर इंसान के शोर सहन करने की हर क्षमता अलग-अलग होती है, पर कई बार कम या अधिक रूप से हर व्यक्ति इससे प्रभावित होता ही है। उदाहरणार्थ 30 वर्ष से कम आयु वर्ग के औद्योगिक श्रमिकों के लिए पचानवे डेसिबल तक शोर अधिक हानिकारक नहीं होता, जबकि 40 से 50 वर्ष आयु वर्ग के लिए यह सीमा चौरासी डेसिबल तथा 50 से 60 आयु वर्ष वर्ग के लिए यह सीमा 80 डेसिबल होती है। शोर सहन करने की हमारे शरीर की एक सीमा होती है। यदि हम आयु के अनुसार इस सीमा को वर्गीकृत करें तो हम देखते हैं कि जो श्रमिक 30 वर्ष से कम आयु के हैं उनके लिए पचानवे डेसिबल तक की ध्वनि का जो शोर उत्पन्न होता है वो हानिकारक नहीं होता, जबकि 40 से 50 आयु वर्ग के लोगों के लिए शोर की यह अधिकतम सीमा घटकर चौरासी डेसिबल रह जाती है और 50 से 60 वर्ष की आयु वर्ग वालों के लिए यह सीमा घटकर 80 डेसिबल तक रह जाती है। अतः इससे अधिक डेसिबल का शोर उन व्यक्तियों के लिए जो इस आयु वर्ग में आते हैं अधिक हानिकारक हो सकता है। निरंतर शोर में रहने वाले व्यक्ति इसके अभ्यस्त हो जाते हैं, किंतु उनके स्वास्थ्य पर अनेक हानिकारक प्रभाव पड़ते हैं। ऐसा नहीं है कि कई बार श्रमिक ऐसे कहते हैं कि हम तो इस शोर के माहौल में अभ्यस्त हो गए हैं, हमारी तो आदत पड़ गई है, पर वो आदत पड़ गई है, निसंदेह वो अभ्यस्त हो गए हैं, पर बदले में जो उन्होंने इसके लिए कीमत चुकाई है वो उनके स्वास्थ्य पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव के रूप में होती है। वो नहीं जानते कि इस अभ्यस्तता के लिए उन्होंने अपने शरीर की क्या कीमत चुकाई है। कई बार उनकी श्रवण क्षमता कमजोर हो जाती है। लगातार इतनी उच्च आवृत्ति की ध्वनियों को सुनने से वो सामान्य आवृत्तियों की ध्वनियों को सुनने के लायक नहीं रह पाते।
इस अध्याय के असाइनमेंट के रूप में आपको शोर प्रदूषण के किन्हीं चार मानवीय कारणों के ऊपर टिप्पणी लिखनी है। ये प्रश्न
एक लघुत्तरात्मक प्रकार का प्रश्न है। इसका उत्तर आप अधिकतम 200 शब्दों के अंदर दे सकते हैं।
धन्यवाद, आपने ये वीडियो अंत तक देखा। जल्द ही नए अध्याय के नए वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे।